बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आप लोगों को MS excel का एक टास्क प्रोवाइड करूंगा। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने एम एस पावर पॉइंट और एम एस डॉक का एक प्रैक्टिकल टास्क किया था। तो इस वीडियो में आप लोगों ने एक MS excel का एक टास्क असाइन कर रहा हूँ। इसी को आप लोगों ने अंडरस्टैंड करते हुए ये क्वेश्चन परफॉर्म करना है। इसमें कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को गाइड कर देता हूँ। आप लोगों को ये पता है MS excel total table की फॉर्मेट में काम कर रहा होता है। टेबल में आप लोगों के पास कॉलम्स की फॉर्म में अल्फ़ाबेट्स होते हैं और रोज़ की फॉर्म में आप लोगों के पास डिजिट्स होते हैं, like one two three up to so on. आप लोगों ने फर्स्ट ऑफ ऑल ये कॉलम काउंट कर लें टोटल कितने हैं जिन पे वर्क किया हुआ है, like one two three four five six seven eight, मतलब आठ सेल हैं जिनके ऊपर हम लोगों ने पूरी टेबल बनानी है ये वाली। तो आप लोगों ने ऊपर इस रो के लिए complete eight cells like A B C D eight times जहाँ तक जा रहे हों उन सारों को मर्ज कर देना है। ये यहाँ मैंने मेंशन किया हुआ है मर्ज ऑल। मर्ज करते हुए यहाँ पे आप लोगों ने अपना नाम लिखना है, like Mohammad Ahmed son of Riyaz Ahmed up to so on, इस तरह से आप लोगों ने नेम लिखना है। नीचे वाला सेल सेम इसी को भी मर्ज कर देना है इन सारों को, यानी कि आठों को। वहाँ पे लिख देना आप लोगों ने रोल नंबर, आप लोगों का जो भी रोल नंबर है, रैंडमली कुछ भी डाल सकते हैं। नेक्स्ट को भी आप लोगों ने मर्ज कर देना है। यहाँ पे आप लोग अपनी अकेडमी का नाम लिख सकते हैं, अकेडमी स्कूल जो कुछ भी है। इन सारों का वन टू थ्री और फोर, ये फोर आपके पास रोज है, इनका आप लोगों ने कलर कर देना है येलो इन चार का। नेक्स्ट आ जाएंगे आप लोगों ने एट्रीब्यूट्स बनाने हैं, सीरियल नंबर लिखना है, सब्जेक्ट लिखना है, मार्क्स लिखना है। मार्क्स के नीचे पार्ट वन है, बेसिकली ये थ्योरेटिकल पार्ट होता है, ये प्रैक्टिकल पार्ट होता है। इसके बाद मार्क्स पार्ट टू के हैं, टोटल मार्क्स और ग्रेड। इस पूरी रो को जो एट्रीब्यूट्स वाली आपने इसको बोल्ड कर देना है, इटैलिक कर देना है, अंडरलाइन कर देना है। इसका साइज ट्वेंटी रख देंगे, इसका बैकग्राउंड कलर ब्लू कर देंगे इसका। जैसे इनका बैकग्राउंड कलर क्या किया था आप लोगों ने, येलो किया था, इस पूरी एक रो का बैकग्राउंड कलर क्या होगा, ब्लू। आप लोग नीचे नंबर्स लिखेंगे like one two three four five six seven, seven subjects हैं, उनके नेम्स लिखे हुए आप लोग एज इट इज़ डाल दीजिएगा। ये मार्क्स मैंने ऐड किए हैं, लाइक मैथ में थ्योरी में फोर्टी फाइव है, प्रैक्टिकल होता नहीं है मैथ का, तो आप इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। अप टू सोन सारे ऐसे ऐड करते जाने, जैसे आईसीटी है, कंप्यूटर में थर्टी थ्री मार्क्स हैं, फिफ्टीन मार्क्स प्रैक्टिकल के हैं, और इंग्लिश में प्रैक्टिकल नहीं है, पाक स्टडी में नहीं है, इस्लामियात में नहीं है। और मार्क्स टू यानी कि पार्ट टू में आ जाएंगे, same as it is marks हैं और प्रैक्टिकल कुछ के हैं कुछ के नहीं हैं। आगे आप लोगों ने टोटल करने हैं। टोटल के लिए apply formula to add marks of part one and part two. इसका मतलब इस जगह पे आप लोग आके इक्वल का फार्मूला, इक्वल ऐड करते हुए फार्मूला लगाएंगे। फार्मूला मैंने क्लास में आप लोगों को करवाई हुई हैं ये चीज़ें कुछ। फार्मूला आप लोग यहाँ पे सम का फार्मूला ही लगाना है आप लोगों ने। सम करते हुए ये वाला सेल, ये वाला सेल, ये वाला सेल और ये वाला सेल चारों ऐड करेंगे। जिसमें वैल्यू नहीं है तो ये ऑटोमेटिकली उस वैल्यू को स्किप कर देगा। जैसे ये है तो यहाँ पे चारों आप करेंगे, फिर एक ही फार्मूला को आप कॉपी करके हर एक में पेस्ट करके डायरेक्टली फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ तक सारी ऐसे हो जाएंगे, ये पूरी रो ऐसे हो जाएगी। नेक्स्ट आप लोगों ने अब यहाँ पे ग्रेड्स बनाने हैं। जब ये मार्क्स काउंट करेंगे आप लोग, जिसके मार्क्स भी आप लोगों के 60 से ग्रेटर होंगे, 60 से ग्रेटर मार्क्स जिसके भी होंगे तो आप लोगों ने उनको ग्रेड ए असाइन कर देना है। इसी तरह जिसके 55 से ग्रेटर होंगे आप लोगों ने उनको मार्क्स बी असाइन कर देना है। और जिस तरह 50 के ग्रेटर होंगे उनको सी असाइन कर देना है। जिनके मार्क्स आप लोगों के पास 40 से ग्रेटर बनेंगे उनको आप लोगों ने डी असाइन कर देना है। ये रैंडमली आप लोगों ने खुद से एक सीक्वेंस रख लेना है। तो यहाँ पे ग्रेड्स डाल दीजिएगा यहाँ से लेकर के यहाँ तक। एट द एंड जो आप लोगों के पास बनेगा उसमें तो जाहिर सी बात हंड्रेड प्लस होंगे, तो आप लोग इसका ग्रेड ए प्लस कर दीजिएगा लास्ट में। टोटल मार्क्स आ जाएंगे और ग्रेड आ जाएंगे। ग्रेड यहाँ से लेकर के यहाँ तक सिर्फ ये वाला ग्रेड एट्रीब्यूट भी नहीं, सिर्फ वैल्यूज़ कैरेक्टर, ये ग्रेड्स वाला सारे का सारा आप लोगों ने कॉलम ये वाला सिर्फ इसका कलर आप लोगों ने कर देना है रेड। ये मेंशन मैंने किया हुआ है यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट लास्ट में आ जाएंगे। इस पूरी रो का कलर, लास्ट वाली जो पूरी रो है इसका कलर आप लोगों ने कर देना है ग्रीन। और इसमें फर्स्ट थिंग इन दो को मर्ज किया आप लोगों ने, पहले दो को इसकी जगह लिख देना है टोटल। अगले one two three four and five, इन पांच को मर्ज करके, ये पांच हैं बेसिकली, फाइव सेल्स को मर्ज करके आप लोगों ने एक ही सेल बना लेना है। मर्ज सेंटर करते यहाँ पे जब आपकी वैल्यू आएगी इधर और फार्मूला लगाएंगे। अब ये फार्मूला क्या करेगा, ये फार्मूला काउंट करेगा अपने वाले अबव को, लाइक ये वाली वैल्यू, दूसरे सब्जेक्ट की वैल्यू, तीसरे की, ओवरऑल जो है सारी काउंट करते हुए यहाँ पे लगाएंगे। इसका मतलब दो फार्मूले लगेंगे, इन सब के लिए एक ही फार्मूला लगेगा और इसके लिए और फार्मूला लगेगा। तो ये आप लोगों ने फार्मूला इंप्लीमेंट करना है और इस टास्क को ऐसे करते हुए कंप्लीट कर लेना है। ओके, गुड लक, अल्लाह हाफिज़।